इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आरजेडी से निकलकर सामने आ रही है। आरजेडी को एक नया राष्ट्रीय अध्यक्ष मिलने वाला है, लेकिन जिस नाम की चर्चा सबसे ज्यादा है उस नाम को लेकर के आरजेडी के अंदर खाने से खंडन भी किया जा रहा है, किसी प्रकार की कोई पुष्टि नहीं करता हुआ नजर आ रहा है। खबर या चर्चाएं चली, चलाई जा रही हैं, काफी तेज है खबर कि Tejashwi_Yadav को पार्टी की जिम्मेदारी दी जा सकती है, Tejashwi_Yadav को आरजेडी का नया राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा सकता है। लेकिन इन तमाम बातों पर अब तेज प्रताप यादव की भी प्रतिक्रियाएं सामने आ गई है। तो तमाम आरजेडी के समर्थकों से एक सवाल है कि क्या आरजेडी की कमान अब Tejashwi_Yadav के हाथों सौंप देनी चाहिए? क्या आरजेडी में राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर Tejashwi_Yadav को बैठाना चाहिए या नहीं? आखिरकार उनके कार्यकर्ता, उनके समर्थक क्या चाहते हैं? हमारे कमेंट बॉक्स में जाके आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। लेकिन खबर यह है कि आरजेडी को एक कार्यकारिणी की बैठक में बड़ा फैसला लिया जाना और तेजस्वी प्रसाद यादव को लेकर के चर्चाएं की जाना किस तरफ इशारा करता है? क्या Tejashwi_Yadav को अगर पार्टी की कमान दे दी जाती है तो पार्टी का भविष्य जो है वो बर्बाद हो जाएगा? आखिरकार क्या होगा? क्या तेजस्वी पार्टी को संचाल-, सही ढंग से संचालित कर पाएंगे? क्या मैनेजिंग कर पाएंगे? राष्ट्रीय अध्यक्ष बन पाने के लायक भी हैं या नहीं? इस पर कार्यकर्ता क्या सोचते हैं, आरजेडी के समर्थक क्या सोचते हैं, ये सबके लिए जानना बेहद महत्वपूर्ण है। लेकिन इन सबों के बीच जदयू के प्रवक्ता निखिल मंडल ने आरजेडी को राष्ट्रीय अध्यक्ष नए सिरे से बनाए जाने को लेकर के क्या कुछ कहा है, सुनिए। आखिरकार Tejashwi_Yadav में काबिलियत है भी या नहीं, इसको लेकर के निखिल मंडल के इस बयान को आप ध्यान से जरा सुनिए। निखिल मंडल ने क्या कुछ कहा है।
अरे इसमें कयासों का बाजार क्या है? राजद मतलब क्या है? एक फैमिली की पार्टी, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह ये चलती है। पिता गए, पुत्र आए, पुत्र आ गए, बहन आई, बहन गए, दामाद आया, यही इस पार्टी की परिपाटी रही है। आज अगर ये शब्दों का बांध चल रहा है या लोग कह रहे हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पे Tejashwi_Yadav जी आ रहे हैं, तो इसमें नया क्या है? लेकिन हाँ, सामाजिक रूप से इसमें जरूर एक नया पहलू है कि बड़े पुत्र को नकार के, बड़ी बेटी जो कि पहले से राजनीति में है उसे नकार करके, और छोटे पुत्र जो कि सिर्फ और सिर्फ लालू जी के चेहरे के तौर पे जाने जाते हैं कि उनके पुत्र हैं, उनकी काबिलियत पे राजद को छोड़ने की अगर व्यवस्था की जा रही है तो भाई ये तो राजद जाने, लेकिन इतना तय है कि राजद का अंतिम दिन उसी दिन से शुरुआत हो जाएगा जिस दिन राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पे Tejashwi_Yadav आएंगे। जो संभला है, अभी तक रुका हुआ है, वो Lalu Prasad Yadav जी के दिन है, क्योंकि वो बड़े नेता हैं। लेकिन तेजस्वी क्या ट्विटर पे ट्वीट करेंगे, राष्ट्रीय नेता बनेंगे और क्या।
तो अब तमाम दर्शकों से सवाल यह है कि अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर Tejashwi Yadav को बनाया जाता है तो क्या लगता है पार्टी का भविष्य बर्बाद हो जाएगा, पार्टी गर्भ में चली जाएगी, क्या पार्टी बर्बाद हो जाएगी, या फिर ऐसा है कि Tejashwi Yadav के नेतृत्व मिलने से पहले से और ज्यादा बेहतर सिचुएशन में ज्यादा बेहतर प्रदर्शन पार्टी कर पाएगी? क्योंकि 2020 विधानसभा चुनाव में Tejashwi Yadav ने अपने आप को साबित करके दिखाया है और यही वो वजह है जिसको लेकर के कार्यकारिणी की 10 फरवरी को बैठक होने वाली है और उस बैठक में यह साबित किया जाएगा, यह अपने तरफ से Tejashwi Yadav साबित करेंगे कि वो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के लायक हैं। और इसको लेकर के जब तेज प्रताप यादव से चर्चाएं की गई तो तेज प्रताप यादव ने इन तमाम बातों को खंडित किया है और कहा है कि फिलहाल तो पिताजी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और आगे आने वाले दिनों में वही रहेंगे, क्योंकि वो पार्टी को अच्छे ढंग से मैनेज करके चला पाने में सक्षम है और अब तक उन्होंने कई बार साबित भी किया है। तो पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाना या बदला जाना अभी इसकी कोई जरूरत ही नहीं है। आखिरकार तेज प्रताप यादव के इशारे कहीं और हैं, लेकिन निखिल मंडल के द्वारा कहे गए बात कितना धारदार है, इस पर आरजेडी के कार्यकर्ता क्या चाहते हैं? और आरजेडी के कार्यकर्ताओं से सवाल फिर वही है कि क्या राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर Tejashwi Yadav को बैठाना चाहिए, क्या Tejashwi Yadav आरजेडी को चला पाने में सक्षम होंगे या नहीं? ये तमाम सवाल हम आपके लिए छोड़ जाते हैं और आप तमाम आरजेडी के जितने भी कार्यकर्ता हैं, जितने भी समर्थक हैं, वो खुद कमेंट बॉक्स में कमेंट कर तमाम नेताओं को आप जवाब दे सकते हैं, अपनी बातें रख सकते हैं, ताकि आपकी पार्टी यानी आरजेडी जितने भी समर्थक हैं, जितने भी कार्यकर्ता हैं, उनके दिए गए कमेंट्स पर विचार कर एक बेहतर फैसला ले सके। आपको बता दें 10 फरवरी को बैठक होने वाली है, उसमें Lalu Prasad Yadav भी मौजूद रहेंगे और सबसे ज्यादा जो चर्चा है वो Tejashwi Yadav को लेकर है कि उन्हें ही पार्टी की कमान सौंपी जा सकती है। फिलहाल क्या कुछ होगा हमारी भी नजर बनी हुई है, आप भी रहिए हमारे साथ, लेकिन कमेंट जरूर कीजिए, अपनी प्रतिक्रिया हम तक जरूर भेजिए ताकि हम ये प्रतिक्रिया लेकर के आरजेडी नेताओं तक पहुंचे, Tejashwi Yadav तक पहुंचे और उन्हें बता सके कि आपकी जनता, आपकी कार्यकर्ता, आपकी समर्थक क्या चाहते हैं। फिलहाल इस खबर में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर एक खबर सबसे पहले हम आप तक पहुंचा पाने में सक्षम हो सके। नमस्कार।